राश्ट्रिये शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षन परिशत के केंद्रिये शैक्षिक प्राध्योकी की संस्थान के रेडियो प्रभाग द्वारा प्रस्तु थे बाल कारिक्रमों की श्रंखला रंगोली रंगोली में आज सुनते हैं कारिक्रम एक उपयोगी कला तैरा की तैरा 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 बच्चो तुम्हें पता है सारे विश्व में हर रोज लाखों लोग सागरों नदियों जीलों तालाबों और तरण ताल याने स्विमिंग पूल में तैराकी का आनंद लेते हैं और तैरने से शरीर में चुस्ती और फुर्ती आती है और हाँ साथ ही साथ सभी मासपेशियों का अच्छा खासा व्यायाम भी हो जाता है और बच्चो ठंडे ठंडे पानी में तैरने का तो मज़ा ही कुछ और है तैरना तैरना ये काम बड़ा ही अच्छा है तैरना तैरना तैरने से हो मन उरंजन तैरने से फुर्ती आए नर्यों झीलों तालावों में, तैरने को हम सब जाएं व्यायाम बड़ा ही अच्छा है, व्यायाम बड़ा ही अच्छा है तैरना, तैरना बच्चो तेरा की बड़ी ही उपयोगी कला है हां ये कला इतनी उपयोगी है कि इससे किसी की जान भी बचाई जा सकती है जैसे एक बार अच्चू का पैर फिसला और वो नदी में जागी रहा और फिर वो पानी में डूबने लगा तभी अच्चू की मीना मौसी भी पानी में कूद पड़ी मीना मौसी ने पानी की तेज-धार पहल में का मुकाबला करते हुए अच्चु को डूबने से बचा लिया अब पता लगा तैराकी के कितने लाब हैं बच्चो अनेक पशु पक्षियों में तैरनी की योग्यता जन्म से ही होती है लेकिन हाँ मनुष्य को ये कला सीखनी पड़ती है और एक बार सीख लेने पर ये कला जीवन भर याद रहती है मनुश्य को सीखने पड़ती तैरने की एकला एक बार सीखने तो याद रहती है सदा मनुश्य को सीखने पड़ती तैरने की एकला एक बार सीखने तो याद रहती है सदा तैरना, तैरना प्यायाम बड़ा ही अच्छा है तरना तरना हाँ तो बच्चो मैं तुम्हें अच्चू के बारे में बता रहा था तो भई अच्चू को जब मीना मासी ने पानी में डूबने से बचा लिया तब अच्चू को समझ में आया कि तहरा की सीखना कितना जरूरी है और तैराकी सिखाने के लिए उसकी मीना मौसी से अच्छा शिक्षक भला और कौन हो सकता है जानते हो क्यों? क्योंकि अच्चू की मीना मौसी तैराकी में राष्ट्रिये चैंपियन है तो बस अच्चू जी ने अपनी मीना मौसी को घेर लिया और पूछा मौसी, पानी में किस तरह तेरते हैं? देखो अच्चो, तेरने में हाथ और पेरों से पानी में हरकत करते हुए शरीर को आगे बढ़ाना पड़ता है साथ ही हाथ और पेरों की गती में भी संतुलन रखना पड़ता है और इसके लिए कई दिन तक अभ्यास करना पड़ता है अच्चा, तो पानी में तेरने का एक तरीका होता है मैं तो पानी में गिर कर तेरने के लिए यूँ ही हाथ पेर मारने लगा था तभी तो तुम डूबने लगे थे? अच्चा देखो अच्चू, पानी में तेरने के कई तरीके होते हैं और तेराकी का हर तरीका अभ्यास से सीखना पड़ता है अच्चा, तेराकी के भी कई तरीके होते हैं? हाँ, तेराकी के भी कई तरीके होते हैं जैसे फ्री स्टाइल यानी खुली तेराकी बैक स्ट्रोक यानी चत्थ होकर तेरना ब्रेस्ट स्ट्रोक यानी छाती के बल तेरना और बटरफ्लाई यानी तितली के उड़ने की तरह तेरना अब बताओ तो मैंने कितने तरीके बताए चार कौन कौन से फ्री फ्री स्टाइल यानि खुली तेरा की शाबाश बैक स्ट्रोक यानि चित्थोकर चित्थोकर तेरना ठीक ब्रेस्ट्रोक ब्रेस्ट स्ट्रोक यानि छाती के बल तेरना शाबाश और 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 बटर्फ्लाइग यानि तितली के उड़ने की तरह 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 शाबाश अच्छा मौसी मैं भी तरह शीखूंगा मुझे सिखाओगी अरे वाह मेरे अच्चू वाह यह हुई ना बाच शाबाश तो बच्चो इस तरह अच्चू अपनी मीना मौसी से तैर ना सीखने लगा और क्यों ना सीखे भई तैरने से व्यायाम और मनुरंजन तो होता ही है साथी साथ शरीर भी स्वस्थ रहता है इसलिए तैराकी सीखने में संकोच नहीं करना चाहिए तो बच्चो तुम भी अपने अध्यापक जी के साथ तरन ताल में जाओ और वहां तैराकी सीख रहे बच्चों को देखो और इस कारेक्रम में बताई गई तैराकी की विधियों को समझो तैराकी प्रशिक्षक से तैराकी के बारे में तुम अन्य जानकारी भी प्राप्त करो जैसे भारत और विदेशों के मुख्य तैराक कौन कौन से हैं और इस वर्ष राष्ट्रिय और अंतरराष्ट्रिय स्तर पर तैराकी की प्रतियों गिताएं मुख्य रूप से कब-कब और कहां आयो जितकी गई तैराकी के सभी तरीके तरण ताल में सीखने जाए देश भी देश में तैरन जाएं नाम देश का खूब बढ़ाएं तैरना तैरना व्यायाम बड़ा ही अच्छा है व्यायाम बड़ा ही अच्छा है तैरना तैरना ये काम बड़ा ही अच्छा है ये काम बड़ा ही अच्छा है तैरना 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 एक उप्योगी कला तैराकी अभियाप सुन रहे थी रंगोली की अंतरगतिय कारिक्रम। गायन संतोष कुमार, ध्वनयंकन सतीष लाडे और देपक पांडे, ध्वनी सयोग दावु देयाल चत्रुबेदी, आलेक संपादन, निरमान इवं प्रस्तुती, वंदना अरिमर्दन।